असोक गहलोत अपनी जादूगरी के लिए मशूर हैं वो गुगली भी बहुत अच्छा डालते हैं अशोक गहलोत की जादूगरी के बारे में कहा जाता है कि वो ऐसी जादूगरी करते हैं कि दाएं हाथ से क्या कर रहे हैं बाएं हाथ को पता नहीं चलता है तो क्या सोग गहलोत कोई ऐसी गुगली डालने वाले हैं कि मोदी साहब खड़े-खड़े अपनी ही पिछ के उपर हिट विकिट हो जाए? सवाल ही है और ये सवाल क्यों खड़ा होता है? वसुंद्रा राजे वसुंद्रा राजे जिनकी मोदी के साथ नराज़गी का किस्सा केवल राजस्तान की फिजाओं में नहीं बलकि देश और दुनिया में जो भी राजसनिती के बारे में समझ रखता है उसको पता है कि वसुंद्रा रा मूड में नजर आ रही हैं वसंद्रा राजे वसंद्रा राजे यहां पर कोंग्रेस के नेता गोरो गोगोई और गोरो गोगोई कोंग्रेस के अब कोई छोटे नेता नहीं रहे हैं सांसत तो जरूर हैं लेकिन गोरो गोगोई को जब एविश्वास प्रस्ताव आया तो कोंग कोंग्रेस ने लीड करने के लिए गोरोगोई को भेजा राहूल गांधी के स्तान पर पहले नंबर पर गोरोगोई बोलते हैं और गोरोगोई के पिता तरुन गोगोई और वसुंद्रा राजे वो एक समय की राजनती करने वाली पीडि़ी है अब गोरोगोई दूसरी काफी वाइरल हो रही है और अब कयास उठ रहे हैं कयास लग रहे हैं कि गहलोत की कुछ गुगली है वसंद्रा की कोई नराजगी है वसंद्रा कहीं पर कोई प्रेसर बिल्डिंग का गेम के घेल जो गेम है वो खेल रही है बीजेपी के साथ ये तमाम सारे सावाल खड़े हो वरना राजनिती के जब सबसे चर्म दिन होते हैं चुनाओ के दिन होते हैं उन दिनों में कोई ऐसी मुलाकात करता नहीं है यह तस्वीर मैं आपको बता दूँ यह तस्वीर है राजस्तान के उदैपूर एरपोर्ट की राजस्तान के उदैपूर एरपोर्ट की तस्वीर है और वहाँ पर वेटिंग रूम में जो है वो दोनों बैठे हुए हैं और उसके साथ में पहले यहाँ पर फोटो खिचवाते हैं उसके बाद में बहुत रिलेक्स मूड में जो है वो दोनों नेता अपस में हाँ पर नजर आ रहे हैं बात कर रहे हैं आम तोर पर होता है कई बार जो है वो एक ही फ्लाइट से दोनों नेताओं को जाना होता है तो वेटिंग रूम में हो सकता है कुछ देर के लिए जिस तरह से वसंद्रा राजे का कद है वसंद्रा राजे की जो पोल्टिक्स है उसको जो है दिखाने की कोशिस की है संदेश जो है वो दिल्ली को देने की कोशिस की है क्योंकि वसंद्रा राजे का कहीं पर कोई नाम नहीं है राजसान के अंदर वसंद्रा बीजेपी का सब से 70 एमले बीजेपी के बताया जाते हैं कि एक जटके में वसुंद्रा के साथ खड़े हो जाएंगे 15-20 एमले ऐसे होंगे जो बीजेपी के साथ में जाएंगे बाकी वसुंद्रा के साथ खड़े हो जाएंगे लेकिन उनी वसुंद्रा को नरेंदर मोदी साब अमिच्छा एक आर्सी से और उसका बैक्ग्राउंड भी मां आपको आगे बताऊंगा क्या बैक्राउंड है उसका और किस तरह आपकी हुई आपस में एक आर्से उनको बाहर रखा हुआ है और वसुद्रा राजे को अब जो है वो चुनाओ परबंदन साब की नराजगी कुछ और यू बढ़ गई कि रास्तान के अंदर जो परिवर्तन यात्रा निकलती है पिछली बार की जो गैलोत की सरकार रही अब गैलोत की सरकार से पहले तो वसंद्रा की सरकार थी लेकिन वसंद्रा की उस सरकार से पहले गैलोत की सरकार थी और गैलोत की स इस बार जो है वो डाइलूट करने की कोशिस की गई है कि वसंद्रा के चेहरे को जो है वो कमतर कर दिया जाए और उसके साथ-साथ कई बड़े चेहरे वो जो है वो और उतारे गए हैं और इनके समकक्स जो है वो रस वसंद्रा के साथ-साथ और कई यात्राएं तीन-चार या और इस बीच में ये जो दो तस्विरे सामने आना ये अपने आप में दिखा रहा है कि मोदी साब तो केवल एक लाल डायरी को लेकर के उड़ रहे थे कहीं ऐसा ना हो कि असोग गैलोत की गुगली ऐसी हो कि वसुंद्रा जो है वो वसुंद्रा बहुत बड़ा नाम है वसुं बात है अपनी ख़बर को कम करने वाली बात है लेकिन वसुंद्रा बहुत कुछ कर सकती है वसुंद्रा बहुत कुछ नुकसान पहुंचा सकती है और कितना नुकसान पहुंचा सकती है वसुंद्रा उसके लिए आपको इस तस्वीर को देखना होगा ये तस्वीर आप मुक्ह मंत्री रेका दावर नेता रहे और यदूरुप यदूरूरुप वो चैरा जिसने पहली मुक्ह मंत्री और भुए यदूरुप यदूरुप सौर्वें के तुरुप पर जीए बाहिए फसरी बात कि लाग्रुता हुई है फिर जब हम इच्छा पहुंशते हैं करनाटक के अंदर यदुरुपा के यदुरुपा को रोकते हैं और यदुरुपा के बेटे से कहते हैं कि आप गुल दस्ता पहले दीजिए तो बहुत अत्तक जो है वो यदुरुपा को मनाने की कोशिस की गई उनके बेटे को आगे बढ आई है कि 75 साल से उपर होकर कि हम मार्क दर्शन में डाल देंगे उस वाले सिस्टम के लिहाज से यदुरुपा को साइड लैन कर दिया हलाकि एक कारण और भी बताया जाता है कि करनाटक में जो है वो करप्शन का भी मुद्दा था यदुरुपा करप्शन के नाम पर घिरे व कॉंग्रेस मुद्दा उठा रही थी करप्शन वाला यदुरुपा के नाम पर अब मोदी साब जब जाते हैं रास्थान के अंदर मोदी जी की जो पहली रैली हुई रास्थान में तो उन्होंने लाल डैरी का जिकर किया अमिच्छा की जब पहली रैली हुई तो वो लाल डैरी का जिकर करते हैं अमिच्छा कहते हैं कि कोई लाल कवर भी मत चढ़ा लेना अपनी कोपी के उपर क्योंकि असोग गैलोत नराज हो जाएंगे कोई अपने घर में लाल डैरी भी मत रख लेना असोग गैलोत नराज हो खबर लगी कि सचीन पाइलेट कुछ आखे तरेर सकते हैं सचीन पाइलेट ने फरवरी के अंदर जुलाई 2020 के अंदर जुलाई 2020 में वो मानेसर आ गए थे आपको याद होगा मानेसर का परकरन लेकिन उससे पहले भनक लग गई थी सचीन पाइलेट को ले करके और राजस्थ लिए असोग गैलोट ने उससे पहले ही सितंबर 2019 के अंदर बीएस्पी के छे विधायक जो थे कुल छे विधायक उन कुल छे विधायकों को असोग गैलोट ने अपनी पालिटी के अंदर सामिल करा लिया था मतलब सरकार पर इदर उदर से यहां वहां से अगर कुछ कहीं पर दिक्कत भी होती तो वो दिक्कत भी डिफ्यूज हो जाए इसलिए असोग गैलोट ने अपने आपको पहले ही सेफ जोन में पहुंचा दिया था तो असोग गैलोट की यह तो जादूगरी कहीं जाती है बहुत सारी और बाते कहीं जा सकती हैं लेकिन वसंदरा पर लोट यह जो तस्वीर गोरव गोगोई के साथ में यहाँ पर वाइरल हो रही है तो गोरव गोगोई को यह ऐसा नहीं कि सिंपल नेता है गोरव गोगोई को राजस्तान स्क्रेनिंग कमेटी का चेर्मेन बनाया गया है सचीन पाइलिट के बरोबर की जहें जो है उनको दी गई है उनके साथ में अभिशेक दत है गनेस गोडियाल है यह आप देख रहे हैं अभिशेक दत और इनके साथ में गनेस गोडियाल इस तस्वीर के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये आपको नज़राएंगे अभिशेकदत और गनेस घोडियाल तो तीनो बड़े नेता जो है वो अभिशेकदत दिल्ली से है तो ये तीनो नेता जो है वो मिलते हैं गोरोगोगोई सबसे बड़ा फेस है इनके अंदर तो जिसको अभी राजस्तान में स्क्रीनिंग कमेटी का चेर्मेन बनाया गया है उससे जो है वो विपक्स की सबसे वड़ी नेता मिल रही है अब बतेए इसको राजनितिक चसमे से ना देखें तो फिर किस चसमे से देखें और वसंद्रा को इस चसमे से देखने की जरूरत बहुत जादा है सुप्रिया ने ट्वीट किया है सुप्रिया ने लिखा है कि ये कोई सिंपल मिटिंग नहीं लग रही है राजस्तान के रण में एक जादूगर है तो एक रानिशा है ये कौन सी रानिशा की जादूगरी है अब ये दोनों का कोक्टेल है क्या जादूगर और रानिशा मिल करके कोई बड़ा गेम कर रहे है बहुत बार ये आरो आरोप लगते है सचीन पाइलेट जब नराज हुए तो वो इस बात को एक बड़ा मुद्दा बनाया कि असो गैलो जो हो रानिशा के यानि वसंद्रा राजे के खिलाब भष्चार के अरोपों की जाच क्यों नहीं करा रहे है बहुत सारी बाते हुई लेकिन ये जो वसंद्रा है और मोदी जी है इनका बड़ा 56 का अकड़ा जो है 36 का अकड़ा कहना चाहिए लेकिन मैं 56 का अकड़ा कह रहा हूँ 56 का क्यों है मैं आपको बताता हूँ क्यों क्योंकि दोनों आपस में एक दूसरे को 56 के इसाब से जो है वो दूरी रखते हैं अब सुनिये जरा ना चुनाव परबंदन कमेटी में ना संकल पत्तर में बीजेपी की टीम में वसंद्रा राजे को जंग है नहीं मिलने से अटकले तेज हो गई ये 17 अगस्त 2023 की खबर है अभी की दस रोज पहले की खबर है दस रोज पहले जो है ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतने बड़े फेस को ना आप जो है चुनाव परबंदन कमेटी में रख रहे हैं ना संकल पत्तर कमेटी में रख रहे हैं और ना ही मुख्य मंत्री डिकलेर किया जाएगा क्योंकि बीजेपी ने पहले ही कह दिया कि हम पांचों राज्यों में जब चुनाव के लिए जा रहे हैं तो मोदी के फेस पर ही हम चुनाव पर जाएंगे हम अलग से जो है मुख्य मंत्री डिकलेर नहीं करेंगे दूसरा देखिए वसुंद्रा राजे से किनारे कर बीजेपी राजसान की लीडर्सिप में नए विकल्प खोज रही है वसंद्रा की लिडर्शिप को लेकर के बीजेपी असमंजस में है वसंद्रा की बड़ी भूमिका निभाने की गहरी ख्वाइस के एकदम उलट है वसंद्रा के अगर मैं बात बताऊं तो आपको एक उधार मैं आपको बताता हूं वसंद्रा की खासियत कुछ-कुछ जैसी है आपको दिखने में वसंद्रा लगता है कि इतनी एक्टिव नहीं होंगी शायद और वसंद्रा के बाते में कई सारी चीजे और भी कही जाती है एट पीम नो सीम इस तरह की बाते भी कही जाती है लेकिन छोड़ी उन बातों को वसंद्रा जो जिस तरह से दिगवीजे सिंग है मद्यप्रदेश के अंदर आप एक एक बूत पर खड़े हो करके नाम बता देंगे आपको करिकरताओं के किसी जहें पर जाएंगे तो वहां पर खड़े हो करके नाम बुला करके बुला लेंगे वसंद्रा का भी उसी तरह से बीजेपी के अंदर वो रशूक है वसंद्रा क नहीं बलकि यहीं से तैय होता है तो वसंद्रा को जो है वाब किनारे करके बीजेपी अगर तला सरह कुछ संभावना है तो उसमें कितना जो है वो दम होगा बीजेपी अपना नुकसान करेगी फाइदा करेगी मालूम नहीं अब दूसरी बात देखिए धारमेक यातरा पर व नुकाबले बागी वसंद्रा राजे की धारमिक यातरा अब ये वसंद्रा राजे रासनेती की दुरों में धारम की रास्ते पर क्यों चल रही है धारमिक यातरा क्यों है यह अपने आप में बहुत सारे सवाल खड़े करती है और इसी तरह से हर जहें पर ऐसा नहीं कि कोई मैं अलग से जिकर करके बता रहा हूं हर जहें पर जो खबरे बन रही है कि वसुंद्रा राजे को क्यों नहीं कमान सोपी गई चार धार्मिक स्थल चुनने के पीछे की रणनीती क्या है तो हर कोई अब जो है वसुंद्रा राजे को नरिंदर मोदी को खुल करके राजनेतिक चस्मे की से देख रहा है कि ये कईने कई इसमें ऐसा है कि कुछने कुछ तो अंदर खाने जरूर पक रहा है लेकिन ये पकने वाली बात पहली बार नहीं है इसका अगर आप इत्यास खंगा लेंगे तो बहुत पुराना है और ये मैं आपको पहले चले ख़बर बताता हू वसुंद्रा राजे ने मोदी को निसाने पर रख करके कहा कि चुनावी सफलता का गुमान नेपाले कोई और इन्होंने जन्चसभा के अंदर संबोदित करते हुए कहा था कि लोग सभा चुनाव में आपने 25 सानसद भेजे विदान सभा में 163 विधायक आपने जिताए किसी व्यक्ति को ये गुमान नहीं होना चाहिए कि जीत उसकी वज़े से मिली है जनता जिताने के लिए निकलती है तो दिल खोल करके और हराने के लिए निकलती है तो घर भी भेज देती है यह वसुंद्रा राजे का बयान है यह बयान कब का है मालूम है यह 2014 की जब परचंड जीत हुई थी मोदी जी की जब उसके बाद का बयान है उस वक्त में गैलोत की नहीं वसुंद्रा राजे की भाजपा की सरकार थी डबल इंजन की सरकार थी तब उन्होंने कहा था कि हमने 25 विधाय सांसद भेजे हैं हलाकि इस बार भी 25 सांसद गए तो वसुंद्रा राजे और मोदी का जो कनेक्शन है 56 का वो आज से नहीं है वो ग सीनियर के तोर पर रखके वह वो सीज पर सहज नहीं हो पाते हैं और इसमें एक नहीं कई सारे उधान दिये जाаров. मोदी saab की बड़ी जो हो वो अजीब सी जो है उनकी दिक्कत है कि वो अपने सीनिर के साथ कंफ़र्टेबल नहीं हो पाते हैं मोधी साब जो है वो सिवरा सिंग चोहान के साथ कंफ़र्टेबल नहीं थे लेकिन सिवरा सिंग चोहान तो खुद अपने आप से जो है वो बोले कि आप ही जे जेकार वो प का पैर वह वाली कहानी जो है वो फिर राजनात सिंग उसको लेकर के आगे बढ़ गए लेकिन अब उस राज्ये में देखिए विधान सभा चुनाओ से ज़्यादा जो है वो दिल्चस्पी लोगों की लोगसभा चुनाओ के अंदर है विधान सभा चुनाओ में मोदी साब ज करके रखा जाए ताकि एक यह मैसिज आए कि विधान सभा चुनाओ में भले हम हार गए है एक टाइट फाइट रही है लेकिन लोगसभा चुनाओ होगा तो बाते दूसरी होंगी मोदी का चेहरा रहेगा फिर उसके बाद जीत निकल करके आएगी लोग अलग से वोट करें लोगों की मैंडसेट अलग से होगी तो उस चीज के लिए मोदी जी जो है बड़े चिंतित रहते हैं और उनकी कोशिस यही है कि वसंद्रा राजे के नाम पर अगर एक नुकसान होता भी है तो उसको जेल सकते हैं लेकिन लोगसभा चुनाओ का नुकसान नहीं और इसी लि के चुनाओ में नहीं दिखता है तो क्या वसंद्रा ने मुलाकात करके दिल्ली को एक संदेश दे दिया है क्या वसंद्रा ने जिस तरह से कॉंग्रेस के नेता के साथ में बिल्कुल रिलेक्स हो करके जो मुलाकात की है उससे भाजपा दिल्ली की जो भाजपा है उसकी में क्या वाकई इस बार असो गहलोत कुछ अलक गूगली डालते हुए नजर आ रहे हैं नीचे कमेंट बोक्स में अपनी राई जरूर दें इस वीडियो को खूब शेर करें लोगों तक पहुंचाए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए ओनलाइन न्यूज इंडिया को सब सब्सक्राइब कीजिए साथ में जो बैल आइकन है घंटी उसको जिरूर दबाईए ताकि जैसे कोई खबर अप्लोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके और अगर यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पर हमारे पेज को ल झाले आप